दोस्तों कैसे हो आप सब लोग उमीद करती हो आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे कुछ स्वास्त होंगे मस्त होंगे कुछ कुछा लोंगे हम लोग भी सब बिल्कुल ठीक ठाक है मीवी को लेकर अभी हम आया है सौधी जन्मान हॉस्पिटल उसकी आइस में थोड़ी करना पड़ा और यहां पर हर ऑस्पिटल में इस तरह के प्ली जोन एरिया होते हैं जहां अपने बच्चे को मतब छोड़ सकते हो बच्चे कर सकते हैं तो यहां मेरे ने मीमी को थोड़े के लिए छोड़ दिया था क्योंकि बहुत जादा वेटिंग था तो मीमी बहुत जा डायइड घर जाने वाले थी तो मेमी को में एक प्यारा सा चोट असा आनेदानी से चॉकलेट केक दिला दिया पॉकिट केक दिलाएं यहां पर इस सब कुछ फेनेश हो गया है रमजान का टाइम स्टार्ट होने वाला है ना तो सब कुछ फ्रेश बनेगा सब अच्छा अच यह प्रश रुप्स में और अभी हम तर्मिया एकल से नवरात्रे भी शुरू हो रहे हैं तो उसी के लिए कुछ फूट्स वेजिटेबल्स लेने के लिए में कमीमी आ गई थी हुआ है तो गैज नवराद रोकी आप लोग को सब की सभी को हर्तिक शुद्गा मादशे आपके नो के नो दिन पशचे जाएं और कल से रम्हों रम्जान करें रम्जान की भी आप लोग को सब को बह। बहुत हैं और अभी मैं सुब्यजीर के लिए फूड स्टैक कर रही हूं और इस मैंगो कट करके दिया उसको मैंगो खाना बहुत साथा पसंद और कुछ ट्रीट्स में कल तमीमी से लेकर आई थी क्योंकि इसको शुष्कोल में रमजान स्पेशल कुछ ट्रीट्स बचों के लिए उन्होंने लिख दोजो एप होता है उसमें उन्होंने इस ट्रेट्स बेजि और टीचर्स को मैंने बता दिया था तो वो लोग ही सब मैनेज कर लेंगे मीमी तो मेरी कुछ भी नहीं बताती है आने के बाद अपने ही मन की गाती रहती है और कुछ बोलती भी आवा जागे एक दम से स्टार्टिंग में चुप हो जाती है फिर मैं उसकी मिस से फोटो शे साथ है वहां नहीं जाना होते हैं काफी दिन बाद इसको स्कूल योइन करनी को शायर उसकी साथ होई है तो देव जीद को भी ब्रिकफास्स में कुछ मी नहीं देने वाली हूं क्योंकि आज उनका वरत है पहला और आकरी नवरात्री का हम दोने ही मिलके वरत रखते हैं और सबने उटाओं के फिर अपनी पुझा करना शुरू करती हूं अगर होता है अगर हम साथ में शाम की पुझा साथ में कर देते हैं तो उनके लिए से लिए मैंने फूट्स कट कर दिया है जब आनको चोटा मोड़ा सा कुछ बना दोंगी जो कि फलहारी होगा और कुट्टू अगर है सबने इडिया से लिए तो कुट्टू है घर में रखा हुआ तो कुट्टू की पकॉर्या मना दूंगी या आलू फैर कर दूंगी तो फिर अभी दिव जी तो कुछ कर जाएंगे इसके बाद में घर का काम जो भी हैं सब शुरू करूंगी आज जगी अल्दी सब क घरों से दिये बाते की एक खुश्बू आती है फिर घंडियों की आवाज सुनाई देती है लेकिन यहां सारी चीज़े बिलकुल फेल ही नहीं होती है यही चीज़ बस मैं मिस करती हूँ यहां पे जब मैं वहां थी तो मैं हर त्युहार से पहले भगवान जी के लिए माता एंस आर गश्श्मिन हो ब田 der ने जी चीज़ हम बहुत जबर करते हैं जो साथ में होने के हर कहार की जो मज़ी है ना जो सांप में आख्यों ब्री लगती है और यही भादीर यह थी दो चीस में चाबर कर दाज़ा में और रह सकती हूं नहीं धूना कि सूचता है जो वहांlic याद को एक साथ में रहना है लेकिन है और जैसे हमाती है इंसान को मिलों पड़ता है मैं नहींस हो चुका है मंदिर वाली रूम को कुछ भी क्लीन नहीं करना है और अभी बस मैं फ्रिज क्लीन करने वाली हूँ फ्रिज मैंने काफी दिनों से भी क्लीन नहीं गया था और नवरात्रे हैं तो नवरात्रों के लिए मुझे क्लीन करना ही था मैं फ्रिज भी क्लीन कर लोगी क्योंकि फ्रिज मेरा बहुत दिनों से वैसे मुझे क्लीन करना था लेकिन जादा गंदा नहीं हुआता जो जगह सब जादा यूज होती है वही थोड़े बहुत गंदा था जैसी एक्टे एरिया हो गया फिर लेफ्टोवर फूब का जो क्लीन कर देती हूं कली मैंने सारा जितना मिन आइटम सब मैंने फ्रिज में से निकाली दिया था क्योंकि यह लोग बिल्कुल वेजिटेरियन होते हैं कुछ भी नौन विज नहीं खाते हैं इसलिए पूरे फ्रिज को क्लीन करने के मुझे जरूरत नहीं थी मैंने कपड़ा पूरे फ्रिज में और उपर वाले शल्फ को तो मैंने आज क्लीन कर दिया है त्रेवे सब निकाल दी है क्योंकि यह सब काम थो मुझे वैसे कल ही कर लेना चाहिए था बड़ टाइम नहीं मिलने के वज़़े से मैं कर नहीं पाई और अभी मैं यह सारा काम निप्टाओंग कर दो मैं कर दो बड़ बड़ यह सारा काम फाले है क्योंकि अगा इस क्योंकि अग्या है अहीं मैं है अजस में बच्छारो अजस पिलाई। जोटी तुमारी दिहो लोग पहली कुछी आरी जोटी खिलानी समय शुटा गपलाप से थिए बोले कराश आवाली माता दी शदा ही जे याँ दीव सजूटी शुभू Żकती रुप्रेनस तो फूजा हो गई है अभी मैंने सुचा कि चौलो कुछ खा लेती हूं क्योंकि मैंने से खुछ भी निखा एक कर चाय भी नहीं दी है तो मैंने एक तरफ चाय बनाने के लिए बठा दिया है उपर से यहां पे मैंने अभी साथ में बठा दिया है आलू अब साथ में नहीं तो साबूदद दना कैसे है और कैसे बनेंगे लेकिन मैंने शाम को देखा जाएगा कि क्या हता है अभी मैंने यह पैंद निकाला है लुहे का कास्ट आयरन का तवा मैं कोई याद ही नहीं था कि मैं इंडिया से यह तवा लेकर आई हूं मैंने अभी निकाल के देखा तो यह बिल्कुल नया का नया है मैंने सब्सक्राइब के लिए सबसे बेस्ट रहेगा यह तवा कल मैं मार्केट से लेने वाली थी बट फिर मेरे को ए अच्छे से फ्राइब कर लोगी और यहीं दही के साथ खाने के लिए जलंच के लिए हो जाएगा हम लोग का और देव जीद में आएंगे तो वह भी बोल रहे थी कि वह भी खा लेंगे और में इंडिया से सेंधा नमा कुट्टू की आटा सब कुछ मैं साथ में लेकर आई कोशिश करूंगे कि नवरात्री का जो लास जे होगा उससे पहले मैं लेकर आपाऊं तो मैंने अब इसमें अफिर उसी से पूजा करूंगे तो लास्ट मैंने मैं थोड़ी सी काली मिर्श पाउडर भी डाली एक उटके वह भी बहुत अच्छे लगती है तो देवजी त आ मनी चीची हो हां हैं हैं वास करो आर शोल्स रिमूग करो चलो सिट अच्छे नीव मैसेश चिलो पारी को रचे एठी थ्री थ्री मैसेश चिला च्छे बाई हां एक वर पार शाम होगी है मैंने स्वाइब तर्टेंव डाल दे जहां कि बाहर से सारी रोशनी फिर नेका अंदर एक दिखती हैं और ये मेमी मैडम अपने इन गुफू को लेकर आप लोगो दिखाने के लिए आई ये मिश पीचे गुमती रहती है मैं क्या कर रही हूं क्या ने कर रही हूं और देवटी तब होरे बहुते से आउन भी नहीं है न इसे लिए हो आएंगे तो फिर हम शाम की जो पूजा है वह साथ में करेंगे बने अब लोग को बतारा ।बिंग सुबह की जिख करते हैं सुबह ईया बुजा स्कूल में वह आप लोग को दिखाना चाहती है और साथ में उसने को रमजान का भी कुछ एक क्राफ्ट बनाया था वह भी आप लोगो दिखाना चाहती है तो मुड़ाफ है क्योंकि मैंने मना किया मेरे पस बहुत सारे काम थे इसी वज़े से ए वावर भुके इस फ्लावर भुके यह विग वम एक रवा र मजान रों यह टी ऐवनाय थी एकल और रीकाच अपिरा मजान बलदा हूं कि अप्रॉवाओ ना Cana रंजान रंजान गुदूड और अर फार्वार बना वो प्रॉवाओ इसके बाज आर विष्कका वर्फार्वाओ ना है खिराइड साहुआ है साहुआ साहUआ साहुआ साहुआ क्या कर रही हो जलो अगर बैती को करो जलाओ अगर बैती अगर बत्ती जलाएंगी खुद से पूरे घर में दिखाएंगी खुद से और मुझे डर लगता है क्योंकि ये सारी चीजे जो बच्चे जित करते हैं वही सबस्यादा डर की बात होती है क्योंकि ये मानते नहीं और इन सबसे ही कुछ ना कुछ मुझे लगता है कि चीज़ें ऐसी हो जाते हैं जो होनी नहीं जाएं घर पे लेकिन सुनती नहीं है न हमेशा अपनी चलाती है कि खाने के लिए काफी कुछ प्लान किया था बड़ देजित को बहुत भूग लगी थी मैंने कुछ भी कुछ नहीं किया था मेरे प्लान तो था उनसके आने से पहले ही में कुछ बना लूँगी बट नहीं हो पया इसलिए मैं यहां पर आपी सिंपल सा आलू टमाटर के सबजी बनाओंगी यह मैंने गी डाला है जीरा डाला है और हरी मिर्च और टमाटर डाल दिया है इनको अच्छे से हम लोग भूण लेंगी तक टमाटर एक दम अच्छे से गल नहीं जाते नमक डाल दूँगी और साथ में आम बॉल डालू डाल तो यह डालू टमाटर के सबदी मुझे रसे वाली बहुत अच्छी रगती है पसंद है मुझे इसमें और कोई मसाले डालू के क्या फलारी में कोई मसाले नहीं पड़ते लालमिच पाउडर नहीं पड़ता पहले तो हम डोग टमाटर भी नहीं खाते थे बट अब हम अब लाज़ाओंगी बट देव जी दिसलाइक की पूरी बहुत जादा ओड़ी और हेवी हो जाएगी तो पूरी की जगह कुछ और बना लेते हैं तो चीला मैंने सूचा चीला बना लेती हूं तो इसके साथ में चीला बना उगिए इन्डिया में तो हम चार पांच घंटे यह पिलकल ही घला हो गया है तो इस सबुदाने के चेप में तब सबू दट्व को भी मिक्स कर दो ATE मुक्स कर दिया है मुर्व हमेद और आलो थोड़ा सा था साथा बॉयल के था तो मैंने आलो मिक्स कर दिया है , इसमें चीरा और साथमे हरी में चिरा दिया तो नमक डालके इसका चीला बना लेंगे और अलुटेमाटर की सबजी के साथ अच्छा खासा फरलारी डिनर हो जाएगा और साथ में थोड़ी सी दही रख लूगी तो ये ही मिराज का डिनर होने वाला है अलुटेमाटर की सबजी, कुट्टू का चीला और रायता, दही का र ही गाइज आज है नेंग्स डे और अभी प्रमनारी में यहां पे कड़ी वहां चावल पकॉड़े तलने के लिए वहां पे फ्राइपन रख दिया है तो पकॉड़े तलोंगी हम लोग का नौ दिन का वरत नहीं है पहला और आखरी वरत रखा हुआ है और आज से रमजान श बहुत अच्छे जाए शुब जाए और नवरातरी के भी हर्देग शुब का होना है यहां पर रम्जान के टाइम पर मैं लोगो को विदा हूं क्या होता है कि रम्जान के टाइम पर दस से चार के देवजीत की शिफ्ट हो जाती है और मॉनिंग में मीमी की 9 तू 1 पीम की श शुब जोड़ कर आई मैं और देवजी दोनों गए फिर देवजीत घार आए फिर रेडियो के देवजीत भी ओफिस गए कुछ भी खाना कुक नहीं किया था मीमी को तो बस मैंने ब्राट बटर दे दिया क्योंकि वह और कुछ लेके नहीं जारी आजकल उसको ब्रेट बट वाला फ्रूट्स नहीं दिये आज चुए क्योंकि वह फ्रूट्स जो दिन से खाकर भी नहीं आ रही है तो अल बहुत आदा लड़ होगी और अभी एक बजने वाला है और मीमी को देजीत लेने जाएंगे तो वह आनी ही वाली है तो मैंने उसका खाना तो कुक कर लिया है दाल बना ली है और उसमें आज भी अलुभजा खाना था क्योंकि वह बोलके गई थी कि वह अलुभजा खाएगी कल वह असल में हम लोगों ने वह कुटू उटू बनाया था न तो उसको देखके उसको लगा कि उसका खाना भी यही साब होने वाला है तो बहुत रोरी थी क वह अलुभजा खाना था उसको ने एक बार कोई चीज अच्छी लग जाती है तो फिर वह अन्डी ने सी वही चीज को खाती है और सुभी ममी से आने के बाद फिर घर आई पर मैं जल्दी से घर के सफाई कही क्योंकि नवरात्रे हैं तो मैं एक दिन ऐसा भी नहीं सकते कि क्योंकि जिनके रोजय होते हैं उनके सामने खाना पीना अच्छा नहीं माना जाता इस वज़र से तो देव जी हो एंगे तो फिर उनको मैं पानी शोली मत पानी एंगे और नहीं है के और एक would come in ऑभी मैं को एक तब और तो वह आं और दो को जा दो सुबह तो मैंने उनको ब्रेट खिला के फेज़िया क्योंकि मेरे को बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिला कि मैं कुछ उनके लिए नाश्ता बना सकूँ सोचा तो यह था कि कि मैंने नाश्ता कर दूंगी दुफयर का हम लंच स्किप कर लेंगे रात को हम लोग जल्दी खा लेंगे और देव जी आ भी जाएंगे चार साढ़े चार वजे तक में मतब आ जाएंगे उनका आज इतना ही वर्किंग और यह रहने वाला है रहने रहेगा यह तो रहने वाल लिए कमें और देवियर को भी जाना है है ना फिर टी어도 सबते है लिए गाल्यान वन रोड्राइट कर अशार्ण लिए लिए तो इस अजना है शु टीर तो भी डिखाने के लिए कि जाना है बड़ियर कर गतों दूनि मुशे कर वीले टानों हुल एले यह गचकार देब प्रवसे कड़ी बनानी थी क्योंकि बिल्कुल भी प्याज लसन कुछ भी उस नहीं कर रहे हूं तो मैंने यहां पर थोड़ा सा सरसो का तेल डाला है मैं कड़ी में स्टाटी में चोक सरसो के तेल में लगाती हूं और थोड़ा सा जीरा और मेती डाना और साबुती लाल है पता नहीं कैसी है तो यह मैंने डाल दिया शाय जादा तीकी नहीं है तो इसलिए मैं दो डाल दी है और दो मैं उपर के तड़के में आड कर दूंगी यह जब अच्छे से थोड़ी सी फ्राइफ्राई हो जाएगी तो इसमें मैंने दही नमक हल्दी धनिया पाउडर और भॉल बनाया है जो की कड़ी का भेसिक होल होता है वो में छिए धन तक मैं पकने के लिए रख दूंगी पानी लेडिड़ा के अगी सब मिला कि फिर उसके बाद पकने रख देंगे और उसके बाद में पकोड़ियां तरने वाली हूँ मेरी तल चुकी हैं तो मैंने यहां पर कड़ी में डायेट इन्हें एड कर दिया है क्योंकि काफी सॉफ्ट बड़े बने थे काफी देर तक मैंने फेटा था बेसन के जो पेस्टो उसमें थोड़े सा दही मिक्स किया था और हम उपर से भी एक तड़का लगाएंगे तो Bulgarina Sabut 은 Jira मेथी चोड़ी से सर्सोड़ी करी है कि थोड़ा सा इसम इसमें आल करूंगी और सात्मी मैं करीЬ पत्ता एड करने वाली हूं और अध्रक घणी करोंगीम क्योंकि गणि जो है न मों तोडी बाधी होती है तो इसमें लस्तन अध्रक सब आड करना चाहिए क्योंकि लसन और प्यास तो मैं आज एड नहीं कर रही हूं कड़ी में इसलिए मैं सिर्फ अध्रक एड कर रही हूं इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे और कड़ी में उपर से एक तड़का लगा देंगे मैंने गरम मसाला और देगी लाल मर्श का पाउडर का भी तड़का एड करना है कड़ी में तो वो भी हम एक तड़का बना लेंगे तो मैंने वही पैन लिया उसमें दो चमजगी डाला है और साथ में मैंने इसमें देगी लाल मर्श पाउडर और गरम मसाला पाउडर डाला है और इसका भी है तड़का हम कड़ी में लगा देंगे तो हमारा पंजाबी स्टाइल तड़का लिकड़ी रेडी हो जाएगी मैंने स्टाटी में बहुत ही कम फ्लेवर डाला था इसी वज़े से मैंने यहां पर उपर में दो बार तड़का दिया है पहले मैं अगर चाहती तो मैं लाल में चौट गरमसाले का तड़का दे सकती थी बड़करी पत्ता और अधरक डालने की वज़े से मैंने तब मसाले याड़ नहीं करें वो इतना अच्छा फ्लेवर नहीं देते हैं अले गाइस मैं अज़े व्लोग को यहीं एंड करती हूँ और मैं आशा करती हूँ आप लोग अच्छा लगाओगा और अच्छा लगाओगा ते लाइक कर देजेगा चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएगा मैं बहुत जल्दी अपना खूब सारा ध्यान रखिए खूब कुश्च रहिए और मेरे व्लोग ऐसे ही देखते रहें बाई बाई टाटा टेक केर बाई